तो क्या jyoti maurya जेल जा सकती है, उनका नौकरी जा सकता है, किस तरह का मतलब उनके ऊपर कार्रवाई हो सकता है कानूनी तौर
ये जो है बहुत घिनौनी हरकत है जो SDM jyoti maurya के द्वारा किया गया है।
जी। लगभग इनको मतलब जेल कितना साल का हो सकता है?
420 में लगभग वही सात साल का है।
सात साल का लगभग, यानी jyoti maurya सात साल के लिए जेल में जा सकते हैं कि ना? सोशल मीडिया पे ये लिख रहा है कि jyoti maurya जो है कानून के नजर में कोई गलत काम नहीं है, मर्द के अलावा किसी दूसरे मर्द के साथ सो सकती है, रह सकती है, तो वो कानून के नजर में कोई गलत काम नहीं करती है।
जी बिल्कुल।
इस पर थोड़ा सा आप बताइए, दो बच्चे जो हैं मतलब किसके साथ रह सकते हैं, jyoti maurya के साथ रह सकते हैं या alok maurya के साथ रह सकते हैं?
jyoti maurya जो है जो सैलरी मिलता है उसमें से 50% जो है alok maurya को देना होगा।
तो इसमें बताइए कि alok maurya को जेल हो सकता है या उनके मतलब पढ़ाई लिखाई को देखकर कानून जो है उनको माफ कर सकती है या उनको छोड़ सकती है, इस पर थोड़ा सा बताइए।
ऑलरेडी इन्होंने कई वर्षों से अपने रिलेशनशिप में रखा रहा, उस समय कोई दहेज वाली बात नहीं थी, और आज दूसरे के अटैच में रहने के बाद ये जो दहेज वाली एलिगेशन लगा रही है।
हम्म। तो ये बात बताइए, जब SDM वो बनाए हैं पढ़ा लिखा कर alok maurya, तो क्या वो अपने सैलरी में से jyoti maurya दे सकती है या नहीं दे सकती है? नमस्कार, स्वागत है आप सभी को नेशनल Public News में। अभी एक मामला जो आप लोग काफी ज्यादा वायरल हो रहा है उसको आप लोग देखे होंगे, jyoti maurya और alok maurya को लेकर। ये सोशल मीडिया पे भी वायरल हो रहा है, नेशनल मीडिया पे भी वायरल हो रहा है। और उस विषय पे चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद है निजामुद्दीन गदी साहब, जो बेतिया कोर्ट में लगभग दस साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं। अब उसी मुद्दे पर हम इनसे बात करने की कोशिश करेंगे कि ये किस तरह का मामला है और इसमें किसको सजा हो सकता है, किसको जेल हो सकता है और किसके ऊपर कानूनी कार्रवाई नहीं हो सकती है। इसी विषय पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले आपको स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया।
अच्छा सर, एक बात बताइए कि ये जो मामला चल रहा है मतलब ये कानून के नजर में किस तरह से है?
देखिए, कानून की नज़र में हो या सामाजिक नज़र में, दोनों पहलू से ही देखा जाए तो ये बहुत घिनौनी काम है, हरकत है, और जो SDM ज्योति के द्वारा किया जा रहा है।
हम्म, हम्म, अच्छा। हाँ। अच्छा एक बात बताइए, अभी तो alok maurya उन, अपने पत्नी पर यानी jyoti maurya SDM जो है उनके ऊपर एफआईआर नहीं की, किया है। अगर एफआईआर करते हैं तो क्या जैसे कि वो की है दहेज उत्पीड़न को लेकर, अगर ये करते हैं कि हमने उसको पढ़ाया लिखाया और आज मेरे साथ वो धोखा देकर किसी दूसरे आदमी के साथ रहना पसंद कर रही है, संबंध बना रही है, उसको रंगे हाथ हम पकड़े भी है, तो अगर वो एफआईआर करते हैं alok maurya jyoti maurya पर, तो क्या jyoti maurya का जेल हो सकता है, उसका नौकरी जा सकता है? इस पर थोड़ा सा आप बताइए।
देखिए, जैसे कि आप बोल रहे हैं कि पढ़ाने लिखाने वाला, तो पढ़ाना लिखाना एक अलग चीज़ होती है जो हर व्यक्ति अपने पत्नी को हो या फिर बेटा हो या बेटी हो या जिसको भी पढ़ाता है, तो उसका ये नहीं है कि अगर यदि कोई पढ़ा रहा है तो उसका जो है वेतन उठा करके उसी को दे दे या उसका नफ़ा नुकसान उसी <clears throat> वही उसको मिले।
हाँ। जी। हम्म, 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 हम्म,
इसमें ज्वाइंट फैमिली का बात है, पति पत्नी के बीच का बात है। इसमें कानूनी प्रक्रिया SDM जो jyoti maurya है उस पर भी हो सकता है, चूँकि कारण है कि बहुत सारे एविडेंस जो है सुनने में आ रहा है कि उनके पति जो है alok maurya वो पुलिस को दिए हैं, यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार को दिए हैं।
हम्म
तो इस सारी जो साक्ष्य है निकल करके अगर आती है और सही सत्य पाया जाता है तो SDM जो है jyoti maurya पर कानूनी प्रक्रिया हो सकता है, उनको जेल भी हो सकता है, हाँ, और कानूनी प्रक्रिया से उनको सस्पेंड भी किया जा सकता है।
हम्म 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 जाना पड़ सकता है। हाँ, मतलब साफ तौर पर अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं कानून अगर मतलब उनके ऊपर कार्रवाई करना शुरू कर दे तो jyoti maurya जो है वो जेल जा सकती है, उनका नौकरी जा सकता है। ये, ये मतलब उनका एक तरह से कहा जाए तो कहीं ना कहीं कानून के नज़र में वो गलत कर रही है कि ना कर रही है।
बिल्कुल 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 कर रही है।
अच्छा, एक बात बताइए कि मतलब ये कहा जा रहा है कि jyoti maurya जो है कानून के नज़र में, और कानून शायद 2018 में कोई जजमेंट इस तरह से किया है कि अगर कोई औरत किसी दूसरे मर्द के साथ रह रही है, सो रही है या संबंध बना रही है, वो कानून के नज़र में गलत नहीं है और किसी औरत के एक पति उसका मालिक नहीं हो सकता। इस पे थोड़ा सा बताइए और इसका डिटेल्स थोड़ा सा बताने की कोशिश।
देखिए, ये बहुत पॉइंट का चीज़ पूछे हैं।
जी।
इसमें एक आईपीसी की धारा होती है 497, यानी चार सौ संतानवे एक ऐसी धारा है, सेक्शन है, उसी के अधीन में वैसी महिलाएं पर कानूनी कार्रवाई की जाती थी जो महिलाएं अपने पति के होने के बावजूद किसी दूसरे पुरुष के साथ गलत संबंध बनाती थी, उन पर यह धारा लगाया जाता था और उसी के अधीन कार्रवाई की जाती थी, जिसमें सजा होता था, पनिशमेंट होता था।
जी जी। जी। हम्म हम्म
और इसी को लेकर के एक जो है जोसेफ शाहीन वर्सेस भारत शंकर के पीआईएल सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया गया था।
हम्म जी।
उसी में पांच सदस्यीय कमेटी जो है गठन हुआ और सुप्रीम कोर्ट के जज, पांच सदस्यीय जजों ने उस पर जजमेंट अपना दिया कि किसी कोई भी महिला अगर उनका अपना पति
हम्म हम्म हम्म
विवाहिक, जो विवाह का सुख होता है, विवाहिक सुख नहीं देता है, तो उस पीरियड में किसी दूसरे व्यक्ति के साथ संबंध बनाती है तो उस पर जो है 497 जो आईपीसी की धारा है वो नहीं लगेगा।
हम्म
और उसी समय सुप्रीम कोर्ट रद्द कर दिया। वहाँ मैटर था कि किस कोई भी पति अगर अपने पति का विवाहिक सुख का नहीं दे सकता है तब जो है जाकर के अपना दूसरा जगह गलत संबंध बनाती है, तो उसके लिए वो सेक्शन हटाया गया।
हम्म हम्म अच्छा, मतलब इस तरह का जब मामला 2018 में था, उसको जजमेंट मिला, उसी मुद्दा को लेकर कह रहे लोग, कुछ लोग कि इस पे मतलब jyoti maurya को नहीं हो सकता है, जेल नहीं हो सकता है और कानून के नज़र में भी वो गलत नहीं है। अच्छा, एक बात बताइए, जैसे आप बोल रहे हैं कि शारीरिक सुख से या वैवाहिक सुख जैसे वो आदमी नहीं दे रहा था उस समय, तो क्या alok maurya का भी मामला यही हो सकता है आपके नज़र से? थोड़ा सा आप बताइए।
बिल्कुल नहीं हो सकता है, क्योंकि जो महिला कई वर्षों से अपने पति के साथ रह रही है और पति से के रिलेशनशिप से दो दो बच्चे पैदा होते हैं और उसके बाद कई वर्षों बीत जाने के बाद में अगर कोई आरोप लगाता है तो वो बिल्कुल कोर्ट के नज़र में जो है अनर्गल है, बिल्कुल गलत है, फेक।
हम्म हम्म हम्म। हाँ। अच्छा एक बात बताइए, जैसे आपने कहा कि दो बच्चा हुआ, हाँ उन लोगों का दो बच्चा भी है। अच्छा ये बताइए दोनों बच्चा जो है किसके साथ रहना मतलब कानून के नज़र में सही है और गलत है, इस पे थोड़ा बताइए।
देखिए इसमें तो प्रावधान है न्यायपालिका का कि जो उम्र के लिमिटेशन से है, अगर फादर एवं मदर अलग अलग यदि रह रहे हैं तो उस पीरियड में बारह वर्ष से पहले यानी कि माँ को ही न्यायालय देता है, हैंड ओवर करता है।
हम्म। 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 हाँ। अच्छा।
यदि बारह बरस से यानी कि एबव होता है, बच्चा हो या बच्ची, तो उस पीरियड में बच्चा और बच्ची के बयान के हिसाब से पिता को भी दिया जा सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
चूँकि उस पर जो है कम उम्र में माता का ज़्यादा अधिकार होता है, इसलिए न्यायालय जो है माता के पास रहने का बच्चा को देता है।
अच्छा एक बात बताइए आप, जैसे कि अगर पत्नी और पति के बीच में कोई मामला होता है तो जिसके वजह से अगर पत्नी को तलाक देना पड़ता है पति को, तो उसका शायद खर्चा भी देता है पति। क्या इस मामला में जो jyoti maurya है, इस मामला में जो jyoti maurya है SDM साहब, उनको वेतन मिल रहा है सरकारी वेतन, तो क्या वो अपने वेतन से alok maurya को आधा फिफ्टी फिफ्टी करके दे सकती है?
देखिए इसमें प्रावधान है, कानूनी प्रावधान है कि यदि अगर पति नहीं कमाता है या पत्नी फिर नहीं कमा रही है, अगर ज्वाइंट है, पति पत्नी एक साथ है, अगर और किसी भी कारण अलग भी हो जा रहा है, किसी भी विवाद के कारण जो है एक दूसरे से अलग हो जा रहे हैं, तो उसमें है प्रावधान कि पत्नी का जो भरण पोषण का जो खर्चा होगा, बच्चे सब का जो भरण पोषण का खर्चा होगा, पति का अगर सरकारी कहीं सैलरी मिल रहा है, जॉब होगा, तो उसमें से फिफ्टी परसेंट बच्चों को देना होगा।
हम्म। हाँ। देना।
और यदि प्राइवेट है तो उसमें भी न्यायालय द्वारा बांधा जाता है भरण पोषण के लिए, यानी कि तत्काल में खर्चा के लिए न्यायालय द्वारा बांधा जाता है कि हाँ इतना इतना।
हम्म।
उसी तरह सेम है कि अगर पत्नी कहीं से सरकारी लाभ उठा रही है, कहीं सरकारी जो है जॉब में है और उसका सैलरी मिल रहा है, तो उसमें पति का भी अधिकार है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बजाबते है कि अब इसमें भी जैसे कि आप बात रखें तो jyoti maurya और alok maurya, तो इसमें है कि यदि alok maurya को अपना खर्चा अपना से नहीं चल रहा है तो उसमें वो जो है भरण पोषणवाद अपने पत्नी पर दाखिल कर सकता है।
अच्छा, मतलब साफ तौर पर जिस तरह से लड़का के साथ होता है उस तरह से लड़की को भी देना पड़ेगा।
बिल्कुल।
अ, इस मतलब इनका विचार आप लोगों को किस तरह से लगा और इस विचार से आप लोग किस तरह से कितना सहमत है नीचे कमेंट करके बता सकता है। मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय।